नमस्कार दोस्तों, आज 26 जुलाई है और आज के द Hindu में क्या और क्यों पढ़ें हम इसे लेके फिर से हाजिर हैं। आज जो सबसे पहली न्यूज़ है वो है अविश्वास प्रस्ताव को लेकर। अब opposition plans to no trust motion against Modi government, अविश्वास प्रस्ताव लाएँगे, लाया गया है। और इसमें प्रक्रिया होती है कि जो भी अविश्वास प्रस्ताव लाता है उसके पास 50 सांसदों की सहमति होनी चाहिए, है ना। तो इसके बारे में आप देखेंगे कि अविश्वास प्रस्ताव क्या होता है। 27 बार लाया जा चुका है, एक बार अविश्वास प्रस्ताव पारित हुआ है जब अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार गिर गई थी एक वोट से, है ना। उन्होंने आ, मतलब बेईमानी नहीं करी, उन, उन्होंने कहा कि भले ही मेरी सरकार गिर जाए लेकिन मैं बेईमानी नहीं करना चाहूँगा। उसके बाद कभी ऐसा नहीं हुआ, उसके पहले कभी ऐसा नहीं हुआ है कि अविश्वास प्रस्ताव के द्वारा सरकार गिर गई हो, है ना। तो आप इसे देख लीजिएगा, अविश्वास प्रस्ताव क्या होता है, कैसे लाया जाता है, इसके बारे में थोड़ी चर्चा कर लेंगे, है ना। इसके बाद है एक न्यूज़ है, arrived at consensus on ties in Bali China, है ना। बाली में जो प्राइम मिनिस्टर मोदी है और चाइनीज प्रेसिडेंट शी जिनपिंग है, reached a consensus on restore bilateral ties in Bali last year, है ना। Their meeting said China. The first time either side suggested that the meeting between the two leaders dinner had included and substantial मतलब इस तरीके की चीज़ें कह के वो ये कहना चाह रहे हैं कि हम लोगों का थोड़ा ठीक ठाक है, और इस तरीके की बातें कह के वो आगे की ज़मीन तैयार कर रहे हैं ना। और this is the first time either side has suggested that the Bali meeting had included any substantial conversation. मतलब बाली मीटिंग में जो बातें हुई थी आगे चीज़ों को हम उसमें लेंगे, इसी पे बात की गई है, तो आप इसे पढ़ लेंगे। अंतर्राष्ट्रीय मतलब न्यूज़ है या हमारे जो अंतर्राष्ट्रीय संबंध है उससे जुड़े न्यूज़ है, बहुत ज़्यादा नहीं लेना है डीपली, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय जब भी संबंधों की बात होती है तो मुख्यतः जो बात होती है वो आर्थिक होती है। दूसरा सबसे महत्वपूर्ण होता है वो रणनीतिक या सामरिक होता है। तो ये ध्यान रखिएगा, ये दो क्षेत्र सबसे महत्वपूर्ण होते हैं। उसके बाद सांस्कृतिक, उसके बाद जो भी राजनीतिक या जो भी है चीज़ें वो चलती रहती हैं, लेकिन दो चीज़ें आर्थिक और सामरिक, ये दो क्षेत्र ऐसे हैं जहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय संबंध टिकते हैं, ठीक है। तो ये आपको देखना है। इसके बाद जो हमें पढ़ना है वो पेज नंबर फाइव में, पेज नंबर फाइव में चलते हैं। और यहाँ पे आपको पता होगा कि जो final orbiting orbit raising manoeuvre of Chandrayaan three completed, जो हमारा चंद्रयान है वो इस तरीके से राउंड करके, मतलब पृथ्वी के राउंड कर राउंड करके जा रहा है, है ना। तो यहाँ से अब ये कच्छा छोड़ देगा और ये बाहर को निकल जाएगा और चंद्रमा के चक्कर लगाना शुरू कर देगा, है ना। और फिर यहाँ पे ये मतलब अंदर घुस जाएगा या उसके अंदर उतर जाएगा, है ना। तो ये आपको देख लेना है। खैर चंद्रयान अभी चलता रहेगा। और इसके बाद हमें जो अगली न्यूज़ पढ़नी है वो पेज नंबर सिक्स पे है। पेज नंबर सिक्स पे चलते हैं और इसमें है Himachal flood a man sorry moving away from the take make dispose ना। ये एक न्यूज़ है, यहाँ पे हमें पढ़ना है moving away from the take make dispose, take make dispose, है ना। अब डिस्पोज का क्या मतलब, एकदम ये समझिए कि सर्कुलर इकोनॉमी, सर्कुलर इकोनॉमी का मतलब है आ, हमें चीज़ें चाहिए और उससे बढ़ना हुआ, मतलब जैसे जो भी वस्तु बनाते हैं उसका उपयोग हो और वो वस्तु जब अनुपयोगी हो जाए तो फिर से उसको उपयोग करने लायक बनाया जा सके, इसी को सर्कुलर इकोनॉमी के रूप में जानते हैं। इसी पे बात की गई टेक मेक एंड डिस्पोज, है ना। तो इसको आप देख लेंगे और इसी पे पूरी चर्चा है तो आप इसको देख लेंगे। इसके बाद है पेज नंबर सेवन पे moon mission offer tough test lander and toughest, lander the toughest. तो इस प्रकार के मून मिशन दिए गए हैं जो कब कब सफल हुए हैं, कब कब असफल हुए हैं, इस तरीके की चीज़ें हैं। तो आप इसे देख लेंगे और थोड़े से आंकड़े हैं, इनको ज़रूर देखेंगे कि किस प्रकार से ये सक्सेसफुल का रेट, सक्सेसफुल सक्सेस होने का रेट क्या है। तो यहाँ से आपको दिखेगा जो क्रू लैंडर है वो हंड्रेड परसेंट रहा है, ऑर्बिटर में लैंडर है वो सैंतालीस परसेंट के करीब रहा है। ओवरऑल जो ओवरऑल सक्सेस रेट है वो सैंतालीस सक्सेस हुआ है, एक सौ चार सक्सेस हुआ है, और जो सबसे अच्छा सक्सेस रेट है वो fifteen point fifteen six fifty six point five percent है, है ना। तो ये ठीक ठाक है। ओवरऑल जो हमारा एवरेज रहा है, सॉरी, जो सबसे अच्छा क्रू लैंडर रहा है, ऑर्बिटर, उसके बाद उसके बाद रोवर, उसके बाद फ्लाई अवे, इम्पैक्टर नहीं रहा है, रोबोटिक लैंडर नहीं रहा है, सैंपल रिटर्न नहीं रहा है, है ना। तो बहुत कम रहे हैं ये, पचास परसेंट से कम रहे हैं और इधर सब सारे पचास परसेंट से ऊपर रहे हैं। तो इसको आप ज़रूर देखिएगा। इसके बाद जो अगली न्यूज़ है वो एक सोचने वाली बात है कि क्या हिमाचल फ्लड्स जो है वो मानव मतलब मानव के द्वारा बनाया गया एक डिजास्टर है, इस पर बात की गई है। तो आप इसे ज़रूर देखेंगे, इसे पढ़ेंगे और कारणों को समझेंगे कि क्या इस तरीके के जो फ्लड्स हैं या इस तरीके के जो बाढ़ आ रहे हैं क्या वो मानव निर्मित है। दरअसल मानव निर्मित कह सकते हैं, क्योंकि हम जो फ्लड एरिया होता है किसी भी जो पहाड़ का या मतलब प्लेन का जो रिवर का फ्लड एरिया होता है वो लगभग पाँच किलोमीटर का होता है। पहाड़ों में तो चूँकि सकरे होते हैं, उनके उनको मतलब क्या बोलते हैं, छितराने का टाइम नहीं मिलता या फैलने का वो नहीं मिलता है। तो क्या करते हैं कि जितनी भी जगह मिल रही है उसमें वो फैलना शुरू कर देते हैं। इससे क्या होता है कि हम लोगों ने जो पर्यटन के उद्देश्य से या अन्य उद्देश्यों से, रिहाइश के उद्देश्य से हम लोगों ने क्या करा है कि पहाड़ी नदियों के प्रवाह क्षेत्र में, है ना, या अपवाह क्षेत्र में हम लोगों ने रिहाइश बना ली है। अब उस रिहाइश, वो नदी अपने ही मार्ग पे बह रही है, हम उस मार्ग पे अपना घर बना लेते हैं या पुल बना देते हैं या कोई परियोजना परियोजना शुरू कर देते हैं। तो इससे क्या होता है? इससे होता ये है कि वह जो परियोजना हमने शुरू करी है उससे उसको जब बाढ़ का पानी आता है तो वो परियोजना बह जाती है, या जो रिहाइश है वो बह जाती है, या जो हमने पर्यटन के दृष्टिकोण से स्ट्रक्चर बनाए हैं वो बह जाती है। और हम इसे फिर क्या कहते हैं? आपदा। चूँकि हम ही उसके प्रवाह में या अपवाह क्षेत्र में जाके रह रहे हैं, और जब वो अपने अपवाह क्षेत्र में अपने प्राकृतिक रूप में बह रही है तो हमारा घर बह जा रहा है या हमारा पुल बह जा रहा है, तो हम क्या कह रहे हैं? आपदा कह रहे हैं। तो ये मैन मेड डिजास्टर ही हुआ ना। तो इसी पर पढ़ना है आपको, ये पढ़ लीजिएगा। इसके बाद है पेज नंबर 11 पे, 11 पे चलते हैं हम। Lok Sabha passes continuous biological diversity bill, है ना, जो बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी जैव विविधता विधेयक है उसको लोकसभा ने पार पास कर दिया है। इसमें कई चिंता की चिंता की बातें हैं। इसमें उद्योगपतियों को छूट देने के कई प्रावधान किए गए हैं। उनको, उनके जो यदि वो उल्लंघन करते हैं यदि एक्ट का या कानून का उल्लंघन करते हैं तो उनको अपराध नहीं माना जाएगा, मतलब सीधे सीधे जेल नहीं होगी। हाँ, जो आर्थिक दंड लगाया जा सकता है, इस प्रकार के कई प्रावधान किए गए हैं। तो आप इसको एक बार ज़रूर देख लेंगे। साथ ही साथ इसको पीआरएस में आप बिल के रूप में देख सकते हैं। पीआरएस में जाके ये आप डालिएगा बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी बिल और पीआरएस करिएगा। हिंदी में हिंदी में मिल जाएगा, अंग्रेजी में दोनों में मिल जाएगा, है ना। तो आप इसे देख लेंगे। इसके बाद जो अगली न्यूज़ हमें पढ़नी है, multi state cooperative bill passed by Lok Sabha, है ना। मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव, बहुराज्यीय सहकारी विधेयक, है ना। तो बहुत मल्टी स्टेट जो कोऑपरेटिव है वो किस तरीके से बनेंगे। Cooperative societies amendment bill 2023 which seeks introduce regular election, है ना। Cooperative was passed by Lok Sabha on Tuesday, Lok Sabha में ये भी पास हो गया, तो आप इसको थोड़ा सा देख लेंगे। इसके बाद जो अगली न्यूज़ हमें पढ़नी है, CBIC detect 9300 fake account यहाँ पे हम चलते हैं। सीबीआईसी है ना, Central Board of Indirect Taxes and Customs जो है तिरानवे सौ फेक जीएसटी अकाउंट्स को फाउंड की है और ग्यारह हज़ार रुपया का नुकसान हुआ है एक तरीके से। Services evasion of almost eleven thousand crore and identify more than ninety three hundred fake registration है ना। तो ये देख लेना है आपको, तो ये चीज़ें हमको देखनी है। टैक्स छूट का वो फ़ायदा उठाए हैं ग्यारह हज़ार करोड़ का। जैसे क्या होता है कि आप जब जीएसटी लेते हैं, जीएसटी रजिस्टर करते हैं, तो उसमें जैसे आप अमेजन से कुछ मंगा रहे हैं तो आपने जीएसटी नंबर डाला तो 28 परसेंट की छूट मिल जाती है। तो इस प्रकार से चीज़ें छूट में मिल जाती हैं, तो ये आप देख लेंगे। और इसी पे ग्यारह हज़ार करोड़ का नुकसान हुआ है सरकार को, तो ये चीज़ें देखने वाली हैं, ये आप देख लेंगे। इसके बाद जो है इन्फ्लेशन में resurge to six percent in July as food price soar, है ना। जो इन्फ्लेशन है वो फिर से बढ़ गया है और ये सिक्स परसेंट पहुँच चुका है फूड प्राइसेस बढ़ने के कारण, तो खाद्य वस्तुओं में महंगाई बढ़ने के कारण ये जो है इन्फ्लेशन सिक्स परसेंट तक पहुँच गया है। इसके बाद जो अगली न्यूज़ हमें पढ़नी है, आईएमएफ लिफ्ट, आईएमएफ जो है उसने इंडिया ग्रोथ को 6.1 परसेंट कर दिया है, है ना। तो ये ठीक ठाक है, थोड़ा सा रेज किया है और 0.2 परसेंट, तो ये अच्छी बात है, ठीक है, देखा जाएगा आगे। और इसके बाद जो हमें पढ़ना है वो लास्ट पेज पे है। लास्ट पेज पे एक न्यूज़ है, the arduous quest to find the shape of electrons charge, है ना। तो ये एक नई घटना है या एक नया रिसर्च है, इसको पढ़ सकते हैं आप। आ, पढ़ना है तो पढ़िएगा, नहीं तो बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, आप देख सकते हैं एक बार, ठीक है। आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर कल मिलते हैं क्या और क्यों पढ़ें के साथ। धन्यवाद।